हलो इस्टूडेंट मैं रेशकुमार मैं अच्वाइन रेजिसर क्लासेस में आपका हर्दिक स्वागत करता हूँ आज फिर से हम अमसी प्रिवेश ही जिसके अंदर हमारे पास पेपर फिप्त चल रहा है मेकेनिक से और इसके अंदर हमने युणिट फैस को स्टार्ट किया ओए जिसके अंदर आज हम लेक्चर को पढ़ने वाले हैं और आप जानते हैं कि युणिट फैस्ट हमारे पास कौन सी बुक के अंदर है डाइनेमिक्स ही जिसके अंदर बुक का पूरा नाम क्या है dynamics of a rigid body यानि सबस्ट है कि इससे पहले हम इसके तीन lecture complete कर चुके हैं उमीद है अब तक आप लोगों ने उन तीनों lectures को देख लिया होगा और उसके अंदर general equations of motions, de-alumbers principles और motion of translations को अच्छे से सीखा होगा ठीक है आज हम इस exercise के questions start करने वाले हैं और इसके अंदर example काफी important है तो आज से हम example और questions start करेंगे तो देखो सबसे पहले हमारे पास एक example है बुक के अंदर पहला ही पहला example है जो page 65 के उपर दिया हुआ है JPS की बुक में क्या कह रहा है हमारे पास example देखो एक बार पढ़ो इसको कि a plank of mass capital M is initially फिर आगे दे रखा है man of mass am starting from the upper end walks from down the plank so that it does not move और कुछ-कुछ हमें इसमें कुछ find करने के लिए दिया हुआ है तो देखो ये example हमारे पास काफी important है और ये exam में हमें पूछे जा सकते हैं देखो सबसे पहले example काहां कैसे start करना है एक स्टार्टी में आ गया एक पलेंक पलेंक हमारे पास वैसे पलेंकी होता है आप इसको ऐसे समझो की पलाई होती ना जिस बेडरूम के रहते हैं उसकी पलाई का एक टुकडा ले लो इस परकार से ठीक है हम क्या करेंगे जैसे इसको हम बोलते है तकता बोलते है या उसको फटा बोक्स बोलते है वही हमारे पास एक पलाई का टुकडा ले लो जैसे अपने बेडरूम के उपर जो पलाई होती उसका हमने एक छोटा होरिजन्टल टुकडा इसको काट लिया ठीक है अब यह हमारे पास क्या हो गया एक हें PLANK हो गया तो पहले तो इस word को सम्झों कि हमारे पास PLANK क्या होता है तो PLANK हमारे पास एक परकार से PLAI का ही एक हें टुकडा होता है इसका mass क्या दे दिया? Capital M दे दिया matter is initially at rest यह नहीं बताना चाहता है इस वर्ड का मतला परारम में रेस्ट कर रहा है along a line of greatest slope देखो इसको समझना line of greatest slope क्या होती है line of greatest slope हमारे पास सबसे पहले सिखना है क्या होती है तो देखो सभी अपने बच्पन में जब भी पढ़ते थे तो जूला जूलते थे तो हमारे पास स्कूल में जो फिसलन पटी वाला जूला होता था वो किस परकार से होता था कुछ ऐसा बना हुआ होता था जैसे यह हमारे पास क्या है ground आ गया और यह हमारे पास एक जूला बन गया जो इस परकार से हम इसके उपर चड़ते थे यहां से यहां गए और फिशल के अपन नीचे की और आगए अब अपने को ऐसी situations देखनी है कि इसकी कितनी height रखी जाए मतलब इसकी कितनी slope रखी जाए कि इसके उपर हम कोई भी वस्तू रखें तो वो फिशले ना सबसे पहले हम इस सिसाब से देखेंगे कि वो वस्तू फिशल के नीचे नहीं आनी चाहिए तो देखो अगर हम इसको इतना छोटा सा angle लेंगे अगर स्टार्टिंग में मालो हम एक degree का angle लेंगे कोई फरक नहीं पड़ेगा मतलो लगबग लगबग हमारे पास 45 degree तक इसमें कोई फरक नहीं पड़ेगा पर जैसे जैसे 45 से उपर की और जाएंगे मालो अपन चलेगे लगबग 75 degree के उपर अब इसके उपर रखी हुई वस्तू के उपर depend करेगा अगर वो बहुत भारी है तो फिसल के नीचे आ जाएगी अगर वो वस्तू हलकी है जैसे मालो 75 degree के उपर भी आपने एक बुक रख दी उसके उपर तो भी वो नहीं फिसलेगी बट 100% 90 degree पर रखते रखते वो नीचे आ जाएगी तो अप्रोक्सिमेट के होता है कि 45 degree तक तो कोई भी इसके उपर कित्ती भी भारी चीज रख दो साइध वो ना फिसले बट इसके उपर जैसे जैसे एंगल जाएगा तो फिसलना इस्टार्ट हो जाएगी तो हमें क्यूशन कहरा है कि आप इसकी greatest slope लो यानि अपने कोई अधिक्तम लेना है कि ऐसा एंगल जिसके उपर से ये फिसले ना और फिर एक ऐसा एंगल कि जैसे थोड़ा सा और बढ़ेंगे फिसलना इस्टार्ट हो जाए तो जब तक ये फिसलेगी नहीं तब तक जो एंगल रहेगा उसको बोलते हैं एंगल और रीपोज हैं आप इंटरनेट पर सconscious के लिए इसको हिंदी में क्या बोलते हैं ध्यान में नहीं है बाट इसको हम iyetवी बोलते वो वस्तु फिशले नहीं, मेक्सिमम एंगल, तो उसको यह हम क्या बोलते हैं, एंगल और रिपोज, और यह उस टाइम में जो लाइन होती है, यह होती है, हमारे पास एक ग्रेट लाइन और ग्रेटेश्टे सलोग, तो आप तो अपने स्कूल के जूले के हिसाब से याद रह होगे कि हम इसके उपर चड़े और अधिक्तम हमें फिसलना नहीं है, तो यह ग्राउंड के साथ एंगल क्या बनाएगा, हमारे पास एंगल थेटा बनाएगा, तो अब आपकी समझने के लिए क्या है, एक तो हमारे पास प्लेंक है, और प्लेंक हमारे पास एक पलाई का जुला हो गया, और जुले के उपर हमें यहां कोई जैसे अपन खुद ही मानलो, या इसके उपर यह रखना है, पलेंक रखना है, और यह पलेंक हमारे पास से फिसले ना, दो चीजों का हमारे इसका ध्यान रखना है, ठीक है, उसी को हम क्या बोलते हैं, जब तक फिसले की नहीं, वह मेक्सिमम लाइन होगी, उसी को हम बोलेंगे, गरेटेस्टी सलोप है, मतलब उसका ढ़ाल है, अधिक्तम लेलो, उससे ज़्यादा लेते साथ यह पलेंक फिसल के नीचे आ जाएगा, ठीक है, तो सबसे पहले देखो, हमें इसका डाइगराम बनाना है, और डाइ गरेटेस्टी सलोप है, और यह हमारे पास क्या गया, गराउंड आ गया, यह हमारे पास समतल है, और यह एंगल हमारे पास एंगल बन जाएगा, और यह किसके उपर है, स्टार्टिंग का एंगल है, इससे ज़्यादा एंगल एक डिगरी होते ही, इसके उपर रखी हुई को उपर एक पलेंक रखना है, तो मैंने माना कि इसके उपर मैंने एक पलेंक रख दिया, और पलेंक को मैं एक बार इस परकार से बना लेता हूँ, ताकि आप भी आसानी से इसे समझ सको, ठीक है, यह हमारे पास क्या हो गया, एक पलेंक हो गया, इसको समझने के लिए मैं प्लेंग है इसकी लेंथ कितनी है हमें एक बार नहीं मालूं ठीक है तो अगर आप क्यूसन्स पूरा पढ़ोगे कि ए प्लेंग कोफ मास एम इजनेशनी एट्रेस्ट अलोंग लास्ट में क्या दे रखा है हम लेके क्या नहीं है टू एम एम प्लस एम जी साइन एलफा एक क्य हाँ उसको लाइन ओफ ग्रेटेस्ट सलोप के उपर और ग्रेटेस्ट सलोप क्या होती है यह मैंने आपको समझाए दिया कि इससे ज्यादा एंगल बढ़ाएंगे तो यह फिसल के नीचे आजएगा यह मेक्सिमम सलोप अपने को लेनी है चलो अब लिखना इस्टार्ट करो अग्जम्पल क्या करा एप लैंगे इसके सुल्यूशन के अंदर तो देखो हमें क्यूशन के होई देख के लिखना है फिक है अपनी तरफ से इसमें कुछ भी जोड़ेंगे गटेंगे नहीं जहां ज़रूरत होगी वहीं करेंगे तो देखो एप लैंगे लेटर से सपोज ए प्लेंग के, let us suppose, लिखो साथ साथ, let us suppose a plank, और समझो भी, दोनों ही काम एक साथ करो, a plank के plank को हम क्या नाम दे देंगे, a, b, let us suppose that a plank a, b, और इसके साथ क्या लिख देंगे, is equal to a, इसकी length क्या होगी, हमारे पास a, where a is the length of a plank, तो direct ऐसे लिख सकते हो, कि suppose that a plank a, b, तो यहां तक आगे, एक plank इसको हमने क्या नाम दे दिया, भई, a, b, of mass m, of mass capital m, of mass capital m, of mass और capital m, कि उसने में लिखा है, is initially at rest, लिखते चलो, ऐसा कैसा, is initially at rest, along a, at rest, along a line of, along a line of greatest slope, line of greatest slope, समझे गें ना, greatest slope क्या होती है, of a smooth plane, of a smooth plane का मतलब चिकना समतल होता है, smooth plane, incline at an angle, incline, incline at an angle, कितना angle बना रहा है भी यह starting में, alpha, कितना angle बना रहा है भी यह alpha, किसके साथ है, to the horizon, देखो यह रहा, horizon यह नहीं, ground के साथ ही, कितना angle बना रहा है, diagram में साथ साथ लिखते चलो, angle alpha, to the horizon, to the horizon, बताओ यहां तक हमें कोई दिक्कत आई हो तो, तो बस हमें यह सिखना है कि grey state slope मतलब यह एक परकास से fishland पट्टी वाला जाएगा, angle हमारे पास horizon पे यहां बनेगा, यह maximum में के सलोप होगी, starting में हमने क्या किया, एक plank A भी ले लिया, जिसकी length हमारे पास क्या है, small a, इसकी A के length है, ठीक है, तो मैं यहां से लेके मिटा सकता हूँ, मतलब आप यहां तक आ गए, इस हिसाब से आपको लिखते हुए, यहां तक कोई भी problems नहीं होने चाहिए, ठीक है, अब यही हमारे पास पलाई का टुकड़ा नहीं बोलूँगा, अब मैं इसको plank बोल लूँ, ठीक है, क्या इस plank का हमारे पास कोई weight होगा, येस, इसमें चाहिए कम से कम 5 ग्राम ही वजन क्यों नहीं हो, बट इसके अंदर हमारे पास weight होगा, अब बताओ, इसका weight उपर की direction की और लगेगा, या right में लगेगा, या left में लगेगा, या फिर down लगेगा, तो आपको पता है, weight body force होता है, वो हमेशा नीचे की और लगता है, ground की और, अब बताओ, ये plank हमारे पास ऐसे रखा हुआ है, देखो, ये plank हमारे पास ऐसे रखा हुआ है, इसका body weight यहां लगेगा, या फिर यहां लगेगा, तो आप देख सकते हैं कि body force हो हमेशा इसके just center के नीचे लगेगा, और center के नीचे लगने का मतलब यह हमारे पास ठीक, बीचो बीच, इसके mid point की ओपर हो गया की नहीं हो गया, यहनि मद्धे बिंदू की ओपर हो गया की नहीं हो गया, तो यह हमारे पास क्या आगया, इसका body force आगया, body force आगया, या इसका आप बोल सकते हो, weight लगेगा, अब इस point को मैं नाम दे देता हूँ, capital G, ठीक है, इस point को हम नाम दे देते हैं, capital G, G क्या आगया, हमारे पास center of gravity, और आपको बता, center of gravity ठीक, इसके बीचों बीच लगेगी, तो यह हमारे पास क्या आगया, इसके इधर तक, अब बताओ, weight force कितना होता है, W is equal to mg, तो weight कितना होता है, body force, W is equal to mg, अब आप बताओ, small m रखोगे, या capital M लोगे, तो हमने देखा कि इस plank का mass, हमारे पास कितना है, capital M, तो आपको यहाँ small m ना लेकि, क्या लेना है, capital M into, capital M into G, और यह height कितनी होगी, A से लेके G तक की, देखो, अगर आप side में लिख सकते हो, diagram बना के, ag is equal to कितना हो गया, आपको अगर दिखाई दे रहा हो तो, आप यहाँ लिख सकते हो, यह चलो मैं ऐसे कर देता हूँ, कि ag हमारे पास कितना हो गया, a by 2, ठीक है, तो हम बोलेंगे, clearly, या ऐसे बता देंगे, कि ठीक इसके बीचों बीच लगेगा, total length a है, इसका center of gravity कहां लगा, इसके बीच में लगा, तो इसके height कितनी हो गई, a by 2 height के उपर, और कितना force लगा, हमारे पास capital mg लगा, ठीक है, इसी बात को हम क्या करेंगे, language के अंदर लिखेंगे, तो बताओ, language के अंदर क्या लिखेंगे, body force लिखूं, या फिर मैं इसका weight लिखूं, तो हम क्या लिखेंगे, अब arrow का sign लगा के लिख सकते हो, the weight of the plank, अब arrow का sign लगा के लिखोगे, कि the weight of the plank, the weight of the plank, acting through, या इसे लिख लो, acting, किरिया करता है, किसके उपर, through G, through G, the weight of a plank, acting through G, ठीक है, such that, such that, A, G कितना हो जाएगा, A, G, जैसे ये body का force लाई है, बीचों बीच, इसके center के उपर force लगा हो है, तो A, G कितना हो गया, A by 2, या फिर B, G कितना हो गया, A by 2, तो हम बोलेंगे, such that, A, G is equal to A by 2, ठीक है, या फिर आप लिख सकते हो, B, G is equal to A by 2, ओके वी, तो हमने जैसे ही plank रखा, हमारे पास कोई force नहीं है, केवल और केवल उस plank का ही force लगेगा, जो एक body force के तोर पे काम करेगा, ठीक है वी, यहाँ तक आपको कोई भी problems नहीं आने जाएए, मैंने बिल्कुल questions की ही language देखके लिखा है, ध्यान रखोगे, बस mass capital M है, और यह length हमारे पास A है, जैसे ही आप इस exercise के question number 1 में आओगे, मैं साथ साथ यह बता देता हूँ बई, यह हमारे पास है, जैसे ही आप exercise 2.1 में आओगे, वहाँ जो plank की length है, वह 2A हो जाइगी, तो आप समाझ सकते हो कि यहाँ 2A होगी तो यहां कितनी हो जाइगी? A हो जाइगी तो आप साथ साथ ध्यान दोगे, वाँ small M है, यहाँ हमारे पास M है, यहाँ capital M मास्ट देर रखा है, question के अंदर M मास्ट देर रखा है, वैसे भी अपन डी अलंबर प्रिंशिपली इसके उपर लगाएंगे तो अक्स्टरनल फोर्स भी देखेंगे रिवर्स एप्यक्टिव फोर्स भी देखेंगे जो आपने लेक्शर वन टू और थरी के अंदरे सीखें ठीक है तो क्यूशन मेरे पास यह आतक हो गया अब देख मास M स्टार्टिंग फ्रॉं दा अपर एंड एपर एंड क्या है हमारे पास ए चलता है वाल्क्स डाउं मीचे क्यों रहता है दा प्लेंग प्लेंग के ऊपर चलता हुए यह वेक्ति हमारे पास नीचे की और आता है So that it does not move yeah So that it does not move मतलब जो वेक्ति इस प्लेंग के ऊपर चल रहा है या आप पलाई के मतलब पहले तो पलाई का टुकड़ा लो वो आप जूले के ऊपर रखो ऐसे समझो अपने एकदम सिंपल वासा में कि जिस स्कूल में आप जूला जूलते थे उसके उपर पलाई का एक टुकडा रखो वो फिसलना ने चाहिए अब आपको उसके उपर चलना है और यह प्लेंग फिसल के नहीं आएगा ऐसी हमें कंडिशन लेना है यह आप आपसे समझ सकते हो कि पलेंग जो टुकडा रखा हुआ पलाई का वो हमारे पास यहां नट बोल्ट से कसा हुआ है इसलिए फिसलेगा नहीं पर आपको यह डागराम में नहीं बना न केवल समझने के विए कि इट डज नोट मूव यानि यह पलेंग फिसल के नहीं आ और नीचे की और उसको लेके आना है और यह हमारे पास मूव करना नहीं चाहिए so that he gets to other end other कौन सा हो गया वे दूसरा सीरा बी हो गया in time यानि हमें इसका time लेके आना है तो कुल मिला कि आप question समझ गए होंगे अब क्या करना है इसके उपर एक वेक्ति को सलाना है एसे और वेक्ति पहुंचना चाहिए बी के उपर और ग्यात करो उसको कितना time लगा question में हमें इसका time कुछ है कौन कभ other end यानि ऊपरी end से चलेगा और दूसरा other end कौन सा आ गया भी इस सीरे बी के उपर पहुंचने में उसके कितना वक्ते लगा यह हमें इसका ग्यात करना है और वो answer से हमारे पास time कितना है रूट के अंदर 2ma upon m plus m into g sin alpha alpha समझ गए यह horizon के साथ angle दिया होता जी आप पता ही है g9.8 meter per second square होता है capital m क्या है plank का मास small m क्या है हमारे पास है वेक्ति का मास a क्या है इस plank की length है ठीक है और अगर ने लिखे अब दे दिया where a is the length of the plank तो कहने का मतलब अब इसके उपर हमें क्या करना है इसके उपर एक वेक्ति को चलाना है जो सीरे a से starting करें तो लिखो लेंगे इसके अंदर let a man let a man एक वेक्ति जिसका मास क्या है which of मास m yes let a man which of मास m starting from the upper end लिखते चलो साथ साथ starting from the upper end starting from the upper end बिल्कुल क्यूसन में देखके चलना है यहां तक आके लिखते ना starting from the upper end कौन सा है upper end हमारे पास है capital a starting from the upper end capital a yes अब वो वेक्ति है वो इस a से चल पड़ा है कहां किसके लिए point b के उपर आने के लिए ठीक है अब यहां तक रुख जाओ मतलब हमारे पास है क्या लिख लिए हमने and a man of mass small m starting from the upper end अब यह चलेगा नीचे की और ठीक है भी अब मैं इतने questions को हटा रहा हूं यहां तक हमारे पास situation से आ गई है मेरे हिसाब से यहां तक कोई दिकत नहीं होनी चाहिए ठीक है अब देखो जैसे ही एक वेक्ति चल के आएगा हम मानेंगे थोड़ी देर पस चाहते हैं वो वेक्ति अक्स दूरी तै करके हैं देखो हम क्या मानेंगे कि वो वेक्ति देखो एसे चल के आएगा नीचे की और चल के आएगा न थोड़ी देर चल के आया किसी time t के उपर उन्होंने अक्स दूरी तै की और एक बिंदू के उपर ऐसे तो हम मानेंगे किसी टाइम टी के उपर हो कहा पहुँच गया ब lässt फोखोंच lle उसका वेट कहँड़ेगा जैसे महालны वाल वह वेट वह वुएक्थती यहां है तो नीचे कि ओर चलके यहां गए तो यहां लग जैए बीगे ऊपर पहुँचेगा तो बीगे उपर मतलों उसका वेट वो साथ-साथ मूग कर रहा है तो जैसे वो पॉइंट पी के ऊपर पहुँचेगा तो हम क्या ले लेंगे उसका वेट मजी देखो डबलू इजी अकुल टू क्या होता है एम जी और उस विएकति का मास कितना ह है small m तो हमने ले लिया mg यह व्यक्ति अगर a point के उपर खड़ा हुआ है तब इसका भार mg लगा हुआ है थोड़ी दिर पसाथ यहां पहुंच गया point P के उपर तो भी इसका भार mg है थोड़ी दिर पसाथ B के time T के उपर थोड़ी बहुत दूरी भी तैकर के आएगा और माली वो distance कितनी पार कर ली इसने अक्ष डिस्टेंस पार कर ली और point P के उपर पहुंच गया point P के उपर पहुंच गया उस वक्त इसका फोर्ष कितना लगा mg उस वक्त इसका खुद व्यक्ति का फोर्ष कितना हो गय गया mg हो गया तो बताओ यहां तक कोई दिक्कत है तो है ना तो ऐसे हमें क्यूशन को step by step से समझना होगा ताकि आप क्यूशन को अच्छे से drive कर सको ठीक है वई तो हमने क्या क्या अब लिखेंगे इसके अंदर language के अंदर कि एक मेंच चल के आ गया किसी time के उपर अक्स ग्रेंक का वजन है और एक हमारे पास उसे वेक्टी का वजन है अब इन दोनों का center of gravity कहा निकलेगा अब यह समझने वाले बात है अब यह समझने वाले बात है कि हमारे पास इन दोनों कोई center of gravity कहा निकलेगी येस तो वो इन दोनों के बीच में होगी कि नहीं होगी suppose ग्रो भई एक बार imagine करके देखो क्या वो इन दोनों के बीच में होगी या नहीं होगी देखो डाग्राम को मैं एक बार थोड़ा सा इधर बना लेता हूँ आप ऐसे समझोगे अब ये plank है ठीक है ये point A है और ये हमारे पास point G है G के उपर तो भार लगा हुआ है capital M G और ये वेक्ती पहुँच गया point P के उपर अक्स दूरी तैकर के आगया और इसका वजन है हमारे पास small mg ठीक है ये हमारे पास क्या बहीं पलेंक है आप ऐसे समझारो इसको same ये ही situation है मतलब मैंने A लिख लिया G लिख लिया P लिख लिया X दूरी तैकर के अगया अब यहां हमारे पास क्या है कि एक तो वो पलेंक का वजन है और एक खुद इस वेक्ती का वजन है इन दोनों का center of gravity ठीक किसके बीच में लगेगा कि नहीं लगेगा इन दोनों की center of gravity को मैं एक बार पनाम दे देता हूँ G bar G bar और bar का मतलब क्या होगे इन दोनों का average मतलब man का भी वजन है और हमारे पास इसका भी वजन है पलेंक का तो इसका भार कितना होगा वही formula W is equal to mg मतलब यह mg भी लगेगा capital mg पलेंक का भार भी लगेगा पलस उस वेक्ति का भी भार लगेगा या g इसके अंदर आप comment ले लो m पलस m into g क्या लगेगा भई m पलस m into g ठीक है क्योंकि अब इनके पलेंक का भी भार हो गया यह अलग बात है कि अगर वेक्ति mid point पे आ जाता तो सारे का mid point के उपर या मद्दे बिंदू के उपर ही हो जाते कहने का मतलब अब देखो अब जैसे center of gravity अब यह दूरी कितनी है हमें नहीं पता पर यह पता है कि x दूरी तया करके बिंदू P के उपर आया तो इसको आप एक बार बार ले लो जैसे g के उपर center of gravity लगए है तो x की भी पैसान हमने क्या कर ली x के उपर बार लगा के पैसान कर ली ठीक है अब नया symbol y भी दे सकते हो या फिर आप x के उपर बार लगा लो ताकि पता चल जाएगा कि यह center of gravity तक की दूरी है तो कहने का मतलब मैं अब यहाँ एक point लिखूँ अब यहाँ हम एक point लिखें ये वाला और इसको हम point को क्या नाम देंगे g के उपर आप बार लगाओगे center of gravity gravity इसका वजन कितना रह गया इसका भी भार पलस इसका भी भार या दोनों में आप g common ले लो add करके और ये distance कितनी हो गई वही हमारे पास है x बार पॉइंट एसे लेके जी तक यानि इस diagram में देखके आप ऐसे बहुल सकते हो कि ag है वो तो a by 2 है देखो सीधी बाष सामें बात करूँ ag है वो तो a by 2 है total a b हो कितनी है a है अब a से c kी दूरी हमने कितनी मानी है x मानी है a से g बार की दूरी कितनी मानी है a अलग है g बार कोई भी student ऐसे नहीं लगाएगा ag पूरे के उपर बार नहीं लगाओगे वही क्योंकि मैंने के अवल G के उपर लिखर गया है तो A से G बार की दूरी कितनी है हमारे पास है आक से बार है ठीक है इस पॉइंट के उपर वजन कितना लगा हुआ है बोडी फोर से, capital M G man का, small M G इसके उपर center of gravity ने दोनों का add हो जाएगा, M plus M into जी, अब इसी बात को मैं language के अंदर लिखने वाला हूँ ठीक है, तो मेरे हिसाब से ये diagram आपको समझ में आ गया होगा कि जैसे वेक्ति इसके उपर चलेगा खुद वेक्ति का भार, और फिर साथ-साथ इस plank दोनों का भार और इसके ये साथ-साथ क्या लग जाएगी center open gravity ओके भई, तो ये हमारे पास एक परकास से diagram हो गया और साथ-साथ अपन इस language को भी ध्यान में रखेंगे और ये points मैंने side में लिख दिया है अब आपसे कोई गलती नहीं होगी इदर तो अब मैं लिखूंगा कि let a man which mass small m starting from upper end a अब ये जैसे ही नीचे आया तो हम क्या बोलेंगे भई cam down, upper down a cam down a distance आप लिखो cam down नीचे आया a distance x कितनी दूरी तैकर क्या है भई ये a distance x in any time t in time t किसके उपर चला भई ये plank के उपर in time t of the plank in time t of the plank ठीक है कि जैसे वेक्ती upper end पे चला ये cam down नीचे आया distance x पार करके किसी time t के उपर और ये चला किसके उपर of the plank के उपर ठीक है अब जैसे यहां आया अब हमने क्या ले लिया इसका x बार है वो center of gravity ले लिया और point को हमने क्या नाम दे दिया g बार point को हमने नाम दे दिया तो अब हम क्या लिखेंगे कि if x बार बीदा हमने अपनी मर्जी से माना न x बार आप चाहो तो y भी मान सकते हो पर हमने लिख दिया कि if x बार बीदा of a center of a gravity yes if x बार बीदा distance of center of gravity g of the plank g of the plank let x बार बीदा distance of center of gravity g of the plank which man on it which man on it यानि उस वक्त वेकती इसके उपर है इसके उपर plank के उपर कहां से from a से इसके उपर स्टार्ट हुआ then then बैस अब यहां आके आपे रुख जाओ एक बार तो मैं लिख लिया if x बार बीदा distance of center of gravity और x बार किसके लिए लगा हूँ देखो g के उपर हमने g बार लगा रखा है यदि वेक्ती इसके उपर है तो अब आप याद करो lecture 2 जिसके अंदर हमने कुछ आपको सिखाया था कि आप center of gravity कैसे निकालोगे वही तो किसी का भी center of gravity निकालते थे उस वक्त हम x y पॉइंट के लिए निकालते थे तो अक्सकोम कैसे बोलते थे m1 x1 प्लस m2 x2 प्लस m3 x3 प्लस mn xn upon m1 प्लस m2 प्लस m1 upon m1 प्लस m2 प्लस mn ठीक इसी परकार y निकालते थे m1 y1 प्लस m2 y2 प्लस mn y1 upon m1 m2 प्लस mn तक तो यहां हम center of gravity क्या निकालेंगे x bar distance है तो x bar distance निकालेंगे प्लस m2 x2 upon m1 प्लस m2 यानि हमारे पास केवल दो object है कौन कौन सा object एक तो हमारे पास plank है और एक खुद ही वेक्ती है ठीक है तो हमने दो तक रुग गई m1 x1 प्लस m2 x2 upon m1 प्लस m2 बताओ पहले आप plank या तो आप plank लो या फिर आप ही man को लो पहले मैंने किसको ले लिया plank को ले लिया plank का mass कितना है m1 किज गया है capital m वेक्ती का mass कितना है small m plank के लिए दूरी कितनी है center of gravity center of gravity g बार हटाओ g ही करो क्योंकि इसके बीचों बीच लेगे गए न plank के उपर तो starting के अंदर mass m हो गया और plank के लिए a से g तक की दूरी कितनी आ गई देखो a से g तक की दूरी कितनी आ गई a बटा 2 a से g तक की दूरी कितनी आ गई a बटा 2 plus m2 किसका मान है वेक्ती का मान है m और उस वक्त इसकी दूरी कितनी है उस वक्त इसकी दूरी कितनी है A से लेके P तक की AX से दूरी है upon M1 पलस M2 तो M1 की जगह है capital M और इसकी जगह हमारे पास है small M ठीक है तो यह हमारे पास formula होता है center of gravity का निकालने के लिए center of gravity हमारे पास ठीक starting में इसके बीचों बीचती तो हमने ले लिया M1 AX1 plus M2 AX2 upon M1 plus M2 और M1 M2 is a capital M और small M starting में A से लेके G तक की दूरी हमारे पास से A बटा 2 और A से लेके P तक की दूरी small X ठीक है अब इसको इधर ले आओ cross multiply करो तो यह हमारे पास कितना आजएगा और capital M plus small M into X के उपर बार लगा दिया is equal to यह कितना बचे गया M into AY2 plus M into AX और इसको हम मानेंगे equation number इसको हम क्या मानेंगे equation number तो मेरे इसाब से equation 1 तक आपको कोई भी problems नहीं होनी चाहिए यहां तक हम बिलकुल step by step करते आ रहे हैं भले हम इस question में चाए 50 मिनट पूरी खा जाएं बट यह question आपके यहीं remember हो जाएगा ठीक है अब इसका क्या कर दो आप differentiations कर दो कितनी बार कर दो पिछले वाले topic को में two times करते आए हैं तो हम क्या लिखेंगे now differentiations equations to one now differentiations equations क्यों करेंगे वो अभी आगे चलके clear हो जाएगा now differentiations equations to one से देखो now differentiations equations one से twice with respect to t both sides we get both sides we get इसका हम two times differentiations करेंगे तो यह देखो capital M plus M तो रह जाएगा ऐसा कैसा अक्स के उपर गलती से भूल मज़ा ना अक्स के उपर पहले तो आप क्या लगाओगे बार लगाओगे फिर इसके उपर दो डोट लगाओगे दो डोट लगाने का मतलब root times t के respect में differentiation है कोई भी ऐसे करके ऐसे नहीं लगाएगा यह मैं पहले भी बता चुकाओँ ठीक है एक तो इसका differentiation हो गया is equal to अब बताओ a by 2 हमारे पास क्या है एक fixed distance है देखो a by 2 हमारे पास क्या है जैसे मालो starting में अगर हमने उपलाई का टूपक डालिया अगर वो 4 मिटर का है तो इसका just 2 मिटर हो गए वो क्या हो गया fix हो गया तो आपको पता है fix का differentiation क्या होता है 0 होता है plus small m x का कितना हो जाएगा आक से double dot x का कितना हो जाएगा हमारे पास x है double dot अब अब यह मस्तो जाएगा सर्थ देखो x भी एक distance है तो distance भी fix हो गई तो इसका भी differentiation क्या हो जाएगा 0 बट हमारे पास यहाँ x distance fix नहीं है क्योंकि यह वेक्ती point P के उपर था तो distance सकसे थोड़ी देर पर साथ यहाँ एगा चलते चलते यहाँ तक आएगा हलांकि यह बात अलग है कि last अधिक्तम x किसके बराबर होगा last में x किसके बराबर होगा a के बराबर पर किसी किसी point के उपर हम accurate distance नहीं बता सकते तो इसका हमतरा continue con change हो रही है distance से change हो रही है जैसे जैसे वह वेक्ति चल रहा है तो distance हमारे पास एक variable हो गया और आपको पता variable का differentiation होता है और अचर होता है या constant का differentiation जीरो होता है तो हम इस x का हमने two times का दिया अक से double dot ठीक है भी? यह x fix नहीं है जो change होता है रहता है वह हमारे पास क्या होता है? variable होता है तो यह मेरे पास क्या आगई? equations number two आगई अब देखो यहां तक equations two को नाम देना चाहो तो ठीक है नाम नहीं देना चाहो तो आप इसको direct equations two ही लिखा रहेने दे सकते हो फिर भी आपन क्या करेंगे? इसको थोड़ा सा standard name देंगे और वो name हमारे पास क्या रहेगा? कि जो equations two है यह क्या देती है वही? दो dot का मतलब क्या हो गया? कि इसका d2 x बटा dt square x bar के उपर यहां भी दो dot का मतलब कितना हो गया? d2 x बटा dt square और इसको क्या बोलते हैं वही? तावरण यह इंग्लीज में ascaleration से बोलते हैं ठीक है? तो हम क्या लिखेंगे? आप लिखोगे अगर आपके एक्जाम में याद आ जाए तो लिख दे ना? नहीं आज तो कोई बात नहीं एक दो लाइन से आप छोड़ भी सकते हो तो हम क्या लिखेंगे? कि equation से 2 है वो हमारे पास क्या देती है? gives the ascaleration gives the ascaleration gives the ascaleration किसके लिए देती है? आप दा सेंटर ओफे ग्रेविटी किसके लिए ओफ दा सिस्टम इस पूरे वाले सिस्टम के लिए ओफ दा सिस्टम ठीक है? और due to motion of a man पूरी लेंग्वेज लिखा आप due to motion of a man यानि ये क्या करना चाहिएगा? जब वो व्यक्ति गती कर रहा है उस दोरान ये सेंटर ओफ ग्रेविटी के उपर तावरन को परदान करेगा ठीक है? due to मतलग के दोरान motion of a man कि जैसे एक व्यक्ति इसके उपर चलता हो रहे है उस दोरान ये सेंटर ओफ ग्रेविटी के उपर किसको डिनोट करेगा? तावरन को डिनोट करेगा या अस्कलरेशन को डिनोट करेगा तो ये लाइन अगर इतनी अग्जा में याद आ जाए तो लिख देना नहीं आए तो आप equations 2 को equations 2 तक ही रहने देना तो ये हमारे पास था कि एक प्लेंक है एक वेक्ति है इसके उपर उसको हमने चलाना स्टार्ट कर दिया है अब वो चलते चलते यहां आ रहा है अब हमें उसका time निकालना है तो यहां तक आप इसको रुतारो मैं इसे एक बार रब कर रहा हूं क्योंकि आगे हमें इसकी जरूरतें रहेगी तो मैं लिख सकता हूं कि यह हमारे पास क्या आगी equations number नमबरे 2 को आप इन ध्यान में रखोगे ठीक है अब इस्टार्ट होता है हमारे पास यहां अपना topic main questions की जो read की हर्दी बोलते हैं या जो हमें निकलना यहां से बार अब वह start होगा अब यहां तक इस system को हमने अपने कागज के उपर या अपने pen denote कर लिया है कोई problems नहीं या निचाहिए अब देखो कि और कौन-कौन से forces लगे हुए हैं एक वेक्ति के उपर अन्य टाइम लगेगा ही लगेगा ठीक है करने का मतलब अब यह जो system है due to systems motions of man इस दोरान इसके उपर क्या लगेगा वह एक external forces से लगेगा ठीक है तो यह हमने previous lecture में एक topic किया था motion of translation से और साथ-साथ motion of rotations दोनों ही topics हमने पढ़ गए एक questions को ही cover किया था तो अब हमारी पास वो theory यहाँ apply होगी ठीक है तो कहने का मतलब कुल मिला के हमें इसके उपर क्या लगाना है external forces से लगाना है अभी तक केवल और केवल देखो कौन बैठा है small m का मतलब है वो वेक्ति बैठा है क्योंकि m किसका मास है वेक्ति का मास है तो हम दिखेंगे कि इसके बराबर हमारे पास कुछ external forces भी लगेंगे तो अब लिखोगे now the motion of translations language में क्या लिखोगे now the motion यह लगबग हमारे पास से JPS की book same to same है इसमें कोई खास परिवर्तन नहीं है क्योंकि book के अंदर काफी अच्छी language देर की है तो now the motion of a translation now the motion of a translation of the body is considered of the body is considered कि हमने उस वक्त माना as the motion of its center of gravity बात यही निकलेगी as the motion of a as the motion of a center of gravity center of gravity जी आप लिखोगे c.g ठीक है assuming it all assume समझाओंगा मैं इस लाइन को assuming it all the external forces external forces therefore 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 m plus m into x bar m plus m into x bar की double dot is equal to external forces अब मैं एक बार यहां रूख जाता हूं ठीक है कहने का मतलब अब यह क्या कहना चाहेगा कि वह plank वह mass यहां तक तक तो सब ठीक है अब इसके उपर कुछ बाहिये effect पढ़ रहा है चैनल मान के वह इस मान के चलो कि आपके उपर अब हवा का दबाओ है मतलब अपने starting में हमने इस हिसाब से रखाया है इस position को कि इसके उपर कोई object ऐसे रखाया है कि वह हमारे पास फिसल ना जाए ठीक है हमने अधिकतम line of greatest slope ले लिया अब suppose ग्रो कि जैसे इसके उपर हवा का थोड़ा सा भी wake बढ़ेगा यह वस्तु फिसल के नीचे आएगी कि नहीं आएगी यह वस्तु फिसल के किस direction क्यों रहेगी या हमारे पास playing किस फिसल के कौन से direction क्यों रहेगा यह नीचे क्यों रहेगा या हवा में उपर क्यों चला जाएगा या ऐसे नीचे गिर जाएगा नहीं, यह हर बार, मतलब आप, अब आप खुद को इमानो कि आप फिसलन पटी के उपर हो, आप फिसलन पटी के उपर यहां ऐसे आराम से लेटे हुए हो, जैसे ही हवा की तेज स्पीड आई, आप फिसल के ऐसे नीचे गिर जाओगे, या उपर आओगे, या आप इसके उप पर फिसलेंगे, क्योंकि साथ-साथ यह हमारे पास कहीं न कहीं, इस मुथ पलेन था, मतलब चिकना पलेन है, इसकी वजए से, जैसे ही थोड़ा सा हवा का वेग आएगा, हम फिसल के इसके नीचे की और आजाएंगे, तो ध्यान देना, जस्ट यह पलेंक है, यह खिसक के हम हमारे पास इस साइड में आ जाएगा, तो उस वक्त हमारे पास ट्रांसलेशन, ट्रांसलेशन का मतलब होता है, गती कर रहा है, तो हमने लिख दिया, कि now the motion of translation of the body, साथ-साथ अपनी body आ रही है, अपन खुद मैन है न, तो is considered as the motion of center of gravity, हमने माना जो translation लग रहा है, वो सब कि external forces की वज़े से, जो भी हमारे पास forces लगेगा, ये फिसल के नीचे की ओर आएगी, अब बताओ ये नीचे की ओर आ रही है, तो just plank के parallel है, या plank के perpendicular है, सोचो, कि हमारे पास, जैसे ये सपोजगरो कि ये हमारे पास क्या है, एक एक plank है, और इसके उपर ये हमारे पास एक man है, ये जो marker का आपको डगकन दिखाए दे रहे, ये इसके उपर है, ये के man है, ठीक है, इस्टार्टिंग में हमने इसको ऐसे यहां रोका हुआ है, जैसे देखो थोड़ा सा हवा की speed बढ़ेगी, external forces लगेगा, ये फिसल के 100% हमारे पास नीचे की ओर आएगा, ठीक है भी, हम यहां क्या लिखेंगे बई, कि external forces से वो किसके उपर acting करेंगे, external forces से acting parallel on the plank, parallel on the plank, ठीक है, जैसे ही starting में हमने ठीक इस परकार से बांदा हुआ था, कि बस कुल मिला के यहां रुका हुआ हुआ है, बस फिसलना नहीं चाहिए, अब जैसे external forces आएगा, वो तो इसको, क्योंकि हमने अधिक्तम position पे तो पहले इसको रोक के रखा है, जैसे वो फिसलेगा, वो just इसके उपर फिसल कियाएगा, मतलब जो translation motion होगा, वो हमारे पास से parallel होगा, तो हमने लिख दिया कि, m plus m into axis double dot is equal to external forces acting parallel to the link, अब देखो, मने left side है, इसको ऐसा का ऐसा रखा है, कहीं आ हमारे पास कौन बैटा था, वेक्ती बैटा था, अब हमारे पास साथ साथ कौन ओर आ गए, external forces से ओर आ गए, पहले तो इसका केवल body force काम कर रहे थे हैं, इन दोनों के, अब हमारे पास ही, जो external forces से उनको भी apply करना, तो वो कहाँ apply करेंगी, वो इस side में तो आएगा, left side में तो इसा काईसा है, रहने वाला है, center of gravity क्योंकि यह तो change नहीं होगा, dot point है, यह तो इसा कैसा रहेगा, वह वेक्ती अगर यहां से यहां तक आ जाएगा, तो अब ही point का center of gravity तो यह रहने वाला है, क्योंकि plank हमारे पास fix है, वो हमारे पास move नहीं करेगा, does not move, अब मेरे गो next step के अंदर और m पलस m और m पलस m into अक्स बार डवल डोट is equal to mg sin alpha हम क्या लिखेंगे m पलस m into g sin alpha हम यहां लिखेंगे m पलस m into g sin alpha और इसको मैं नाम दूँगा equations number 3 अब मैंने इसे ऐसा क्यों लिखा यह आपको समझना है हमने क्या लिखा m पलस m into g sin alpha अब आप इसको थोड़ा सा ध्यान से समझना भी क्योंकि अब यहां हमारे पास प्योर physics से काम करने वाली है हमारे पास प्योर physics इसके अंदर काम करने वाली है इस diagram को मैं एक बार ऐसे बना लेता हूँ वापिस कि हमारे पास angle alpha यह हमारे पास क्या था इसके उपर एक पलेंग था अब देखो पलेंग को मैं एक बार बिल्कुल छोटा सा बना लेता हूँ कि हमारे पास क्या है एक पलेंग है जैसे ही इसके उपर external forces लगेगा इसके उपर चार चीजें काम करेंगी मालो यह हमारे पास क्या है कहीं पलेंग है जैसे इसके उपर external forces लगेगा एक तो यह हमारे पास फिसल के नीचे की हो रहेगी अब देखो यह हमारे पास क्या है चिकना समतल है या इसमूथ पलेन है तो जैसे देखो आप मालो अपने कमरे में किसी बोक्स को खिसकाते हो तो अगर वो निचे से पलेन नहीं है तो आप उसको ले जाना काफी कठीन होगा या अगर निचे से वो बिल्कुल ऐसे चिकना फर्स बना हुआ है उसके उपर जैसे ही हम फोर्स कोई भी ऑब्जेक्ट या बोक्स बगरा खिसकाएंगे तो यहां उसके क्या लगेगा घर्षन बल लगेगा इसको इंगलीस में आप हम क्या बोलेंगे इसके उपर फ्रिक्शन फोर्स लगेगा फिर उस बक्से का वजन है वो नीचे की और काम करेगा बोडी वेट एक इसके हमारे पास क्या काम करेगा नॉर्मल मतलब उसके परपेंडिकुल मैंने पहले वाल लेक्शन बतायता कि कोई भी ऑब्जेक्ट पे हमेसा च्यार चीजे काम करती है ठीक है जैसे मालो आप कभी भी बाइक से आपने ड्राइव किया होगा जैसे ही आप बाइक का यहां ब्रेक लगाते हो तो आप आगे की और जाते हो पीछे की और जाते हो फिर एक नॉर्मल अपने को कंट्रोल करता है और शाद साथ अपना और बाई का weight भी नीचे की हो रहा है तो ये च्यारों force अगर इकली बरियम में हो यानि सामय आवस्ता में हो सामय आवस्ता में होने का मतलब ये force 1 ये force 2 ये force 3 और ये बेर्डी force 4 total force अगर हमारे पास 0 होगा तब हमारे पास एकली बरियम या सामय आवस्ता बोलेंगे ठीक है तो ठीक उसी परकार हमारे पास ये च्यार चीज़ें लिखे हुई है आप इसे साइड में रख में बनाओगे कि हमारे पास फ्रिक्षन फोर्च रहे और बोड़ी वेट कितना है भई ये हमारे पास अब की बार M पलस M इंटू G बोड़ी फोर्च किसका है? उस पलेंक का भी और हमारे उसके ओपर जो वेक्ती चल रहा है उन दोनों का भी और वो हमारे पास कितना है था? M पलस M इंटू G अब यह नीचे क्यों फिसलेगा यह angle alpha है तो यह बनेगा physics के हिसाब से small m plus m into sin alpha यह बनेगा हमारे पास m plus m into cos alpha ठीक है यह perpendicular है 90 degree के उपर तो बनेगा m plus m sin alpha और यह इसके parallel है यह आपको दिखाई नहीं देगा यह plank खुद perpendicular है और perpendicular के parallel में क्या है मतलब यही plank है और यही हमारे पास man इस direction में आ रहा है और यह खुद इसके perpendicular है तो यहां हमारे पास इस direction बनेगा m plus m into sin alpha और यह बनेगा m plus m into g है यह बनेगा m plus small m into g sin alpha तो आप यहां से एक बाद थोड़ा सा रपने बना लो यह हमारे पास physics का rules है तो इस बज़े से आपको समझ में आ जाएगा कि जब भी आप इसे पढ़ने बैठों तो आप ऐसे बनाओ कि यह हमारे पास क्या है पलेंग है यह हमारे पास क्या है पलेंग है इस सैड में हमारे पास जो force लगा वो तो लगा m plus m into g sin alpha m plus m into g sin alpha sin alpha इधर लगेगा वो लगेगा m plus m into g cos alpha इसका weight है मतलब इन दोनों का जो common होता है वो लगेगा m plus m into g इस सैड में control करने के लिए friction force लगेगा और इसके उपर हमारे पास normal जिसको हम अभी लम बोलते है capital n लगेगा अरे ठीक उसी परकार जैसे आप निकाला करते हैं कि यह point p है यह point r है यह theta है तो perpendicular हो गया यह r cos theta और यह r sin theta अब इसको थोड़ा ठीक उसी परकार है अब इसको एकदम से उल्टा कर लो ऐसे जूले के साब से ले जाओ अब यह जो फिसल की आ रहा है r sin theta perpendicular ना आके हमारे पास parallel आ रहा है देखो यह हमारे पास perpendicular ना आके parallel आ रहा है तो यह वाली positions है यह इस वाली positions के उपर आ रहा है ठीक है भई तो यह आपका questions था जो आपको steps by steps आपको समझने थे यहां तक अगर आप अच्छे से समझ सुके हो तो अब आगे इसके अंदर pure calculation है उसमें समझने के लिए कुछ भी नया नहीं है ठीक है उसके अंदर समझने के लिए कुछ भी नहीं है आगे अब हम इस questions को topic को speed से करे सकते हैं यहीं हमारे पास आप equations 2 तक आगे और एक equations नमबरें 3 तक आगे अब compare कर लो compare equations 2 and 3 अब हम क्या करेंगे compare equations 2 and 3 अब देखो आगे समझने के लिए इसमें कुछ भी नहीं बचा है जो मैं बात थी वो मैं आपको समझा चुका हूँ एम पलस देखो compare करो left side बराबर है right side में कितना आ गया small m x double dot पहले इसको ले लो और फिर इसको लिखो capital m पलस m into g sin alpha ठीक है भी या x double dot को इधर रखो x double dot को इधर रखो m को इधर ले जाओ तो m पलस m upon m into g sin alpha इसको हम नाम देगे equations नमबर ठीक है अब आप इसका integrations कर दो integrations करेंगे तो क्या आएगा हम बोलेंगे integrating it integrating it integration करेंगे तो इसका एक dot हट जाएगा देखो integrations करेंगे तो इसका एक dot हट जाएगा और यह कितना बचेगा m plus m upon m और यह g sin alpha और into में t into में t plus constant c ऐसे नहीं समझ में आये तो आप इसको ऐसे लिख सकते हो देखो d2 x बटा dt square वास्ता में राक्ष डबल डोट का मतलब कितना है d2 x बटा dt square और यहां हमारे पास t है ही नहीं यहां हमारे dt हमारे पास आ जाएगा इधर अब जैसे दोनों पक्स हों में इंटीग्रेशन करेंगे यह constant है तो इसका d हटके यह तो कितना बच गया डी एक्स बटा dt और dt का कितना हो जाएगा t पलस क्या जाएगा constant और dx बटा dt को क्या बोलते है अक्स डोट बट आपको अब इस मेथर से नहीं आपको सिधा करना है कि जैसे double dot हो यह से सोचो कि single lux है एक बार आउकलंग करोगे dot लगा दो दो बार आउकलंग करोगे तो डोट लगा दो अब इसका समाकलंग करोगे integration तो एक डोट लगो दुबारा integration करो तो यह अक्स आजएगा ठीक है dot का मतलब होता है T के respect में होता है तो आप T के respect में करोगे तो यहां क्या जाएगा into में T plus C इन्टू में T plus C यहनि किसके बराबर आगया है हमारे पास X dot के बराबर आगया ठीक है अब हम क्या लिखेंगे applying the condition इस constant C को हटाना है कि नहीं हटाना अब हम क्या करेंगे applying the condition applying the conditions अब हम इसके उपर हम conditions apply करेंगे और conditions आप लिखोगे एक तो T है एक X है एक X dot है T is equal to 0, X is equal to 0 और X dot is equal to 0 condition apply करेंगे T is equal to 0, X is equal to 0 और X dot is equal to 0 और इसको ऐसे समझो कि हमारे पास हुआ ही plank था जो starting में हमने कहां से start किया था? point A से चल किया था, point B के उपर है और यह हमारे पास G देखो हमने क्या माना था? कि किसी time T के उपर हो पहुँचके point P के उपर आगया अक्स दूरी तै करके अब मैं बोलों भाई इसकी starting में condition बताओ जैसे यह main चल नहीं रहा था, उससे पहले condition क्या थी? वो point A के उपर था, तो उस time में time भी 0 था, उस वक्त इसने कोई दूरी तै नहीं की अक्स भी 0 था, अब अक्स ही 0 तो dx बटा dt क्या होना है? अपने आप भी 0 होना है तो यह main condition applying the condition starting के अंदर जब अव्यक्ति चलना यह start नहीं हुआ था, उस वक्त उन्होंने कोई भी दूरी तै नहीं की थी, तो अक्स जीरो, अब अक्स भी 0 तो अक्स डोट भी 0, यह दोनों पक्सों में आउकलं करोगे तो 0 का आउकलं फिर से 0 आजएगा तो रखो इसके अंदर, इसको आप नाम देदो, equations नमबरें, फाइफ अक्स डोट की जगए 0 रखो, और यह m पलस m upon small m into g sin alpha, यह brackets मैंने ऐसे लगाया है, कि ताकि आगे चलके आपका alpha t ना हो जाए, कुछ-कुछ students का ऐसे हो जाता है, कि यह g sin alpha और t से गुणा करते वक्त, अब यह corn बन जाता है, फिर दिक्कत हो जाती है, नहीं, एक परिशान ही खड़ी हो जाती है, फिर math में आपका मन नहीं लगेगा, इसको मैंने पहले इसे box में बंद कर दिया, t की जिगा भी क्या रखेंगे, 0 plus c, तो बताओ, यह 0, यह 0, that implies c is equal to क्या गया, 0, c is equal to क्या गया अब c बराबर 0 कहा रखेंगे, equation से 6 के अंदर, तो हम direct क्या बोलेंगे, from equations 5 and 6, अब हम direct क्या बोलेंगे, from equation से 5 and 6, from equation से 5 and 6, रखो, यह कितना आ गया हमारे पास, x dot या dx बटा dt, यह कितना गया, m plus m upon small m, यह capital M है, बई, into में g sin alpha, into में g sin alpha, into में t, और c की जिगा आपको क्या रखना है, 0 रखना है, c की जिगा आपको क्या रखना है, बई, 0 रखना है, अब आप दुबारा integration कर दो, अब हम क्या लिखेंगे, again integrations, अब हम क्या करेंगे, again integration, या again integrating it, अगेन इंटिग्रेटिंग तो बताओ अक्स डोट का मतलब dx बटा dt है इसका मतलब यह कितना है dx बटा dt m पलस m अपॉन mg sin alpha constant है और यह t into dt करने का मतलब देखो मैं क्या लिख रहा हूँ इस अक्स डोट को ऐसे लिखूँगा देखो ऐसे समझो आपे इस अक्स डोट को हम कैसे लिख सकते हैं dx बटा dt dt को मैं इधर ले जाता हूँ t into dt दोनों पक्सों में क्या करना अपने को integration करना है तो यह constant है इसका integration कितना बचेगा वई integration dx का कितना बचेगा x यह क्या बचेगा m पलस m upon small m और g sin alpha हमारे पास ऐसा कैसा t का integration कितना बचेगा वई t square by 2 पलस constant c2 इसको आप मानलो equations number 7 अब इसका भी constant अटाने के लिए फिर से क्या लिखोगे आप अपलाइंग लिखना आपको applying the condition t0 x0 x.0 तो यह क्या आगया वई x की जगार क्या रखेंगे 0 यह कितना बचा m पलस m upon m g sin alpha t की जगार भी अपने क्या रखा 0 पलस c2 मतलब ऐसे करने के उपर यह 0 और यह 0 मतलब c2 भी हमारे पास क्या आगया 0 आगया c2 भी हमारे पास क्या आगया 0 तो फिर से c2 का मान उठा कि आप equations number 7 में रख सकते हो ठीक है तो हम क्या करेंगे again from equation 7 and 8 अब हम क्या बोलेंगे again from equation से 7 and 8 again from equation again from equation से 7 and 8 तो यह कितना बचेगा वई आकसी यह कितना बचेगा m पलस small m upon small m into में g sin alpha into में g sin alpha और into में t square by 2 और पलस c2 की जगा क्या गया 0 आगया पलस c2 की जगा हमारे पास क्या आगया वई 0 आगया और यही हमारे पास इसका answer से हो जाएगा ठीक है अब देखो answer से में हमें क्या पूछ रहा है कि so that he get to the other end इनने time पूछ रहा है वई time मतलब हमें इसका small t निकालना है तो अब यहां से t निकालो तो देखो पहले 2 को इधर ले आओ तो यह कितना जाएगा 2m इधर आ गया 2m x अपॉन केपिटल एम पलस एम इंटू जी साइन एलफा और इस सेड में बच गया टी स्कुए दोगो इसको मैं इधर ले आए अब मैथ है calculation है कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए मैं इसे ज्यादा नहीं समझाऊंगा तो यह कितना जाएगा 2m x अपॉन केपिटल एम पलस एम इंटू जी साइन एलफा यह हमारे पास क्या लग गया टाइम आ गया कब देखो क्या कर रहा है he gets to the other end तो हम क्या लिखेंगे कि if या if की मजए लेंग्वेज में से लिखेंगे कि when the man reach when the man reach other end देखो इसके अंदर देखके लिखेंगे when he gets मतलब वो प्राप्त कर लेता है अपना destination यह लग से प्राप्त कर लेता है तो हम लिखेंगे when the man reach other end बताओ इसका दूसरा सीरा क्या है बई डाइग्राम में देखके other end b then x is equal to a सोचके देखो हमारे पास यह क्या था भई पलेंग था इसका यह हमारे पास total a b क्या था यह कहीं पलेंग था starting में वेक्ती दूरी तैकर के आया x point p के ओपर जैसे यह point q ओपर आएगा तो यह दूरी जैसे last point b के ओपर पहुंचेगा अब x की जगहां आप यहां a रखोगे तो यह हमारे पास कितना आ जाएगा t is equal to root के अंदर 2m x की जगहां मैंने रख दिया a और यह बच गया m पलस m into g sin alpha ठीक है या फिर आप ऐसे लिख सकते हो अपनी बुक के according कि 2m a upon m पलस m into g sin alpha root लिखो या इसकी power में एक बटा दो लिखो और साथ साथ बताओगे कि where यह a क्या है where a is the length of the plank ठीक है तो यह हमारे पास एक example था यह हमारे पास एक example था जो हमने लगबग one hour complete कर लिया है और मेरे हिसाब से इस example में मैंने कोई भी कमी नहीं छोड़ी है कुछ-कुछ कमिया रहींगी क्योंकि physics है बीच-बीच में physics है तो यह बातें आपको माननी पड़ेंगी कि इस side में action होगी इस side में reaction होगी इस side में force होगा इस side में यह perpendicular घटक होगे तो यह हमारे पास sin alpha अगर मैं ऐसे लिख देता कि देखो यह तो हमारे पास कितना आ गया जैसे r है और यह theta है यह r sin theta तो आपके समझ में आता है कि क्यों आता है पर यह हमारे पास जैसे यह वाली दूरी हटके इधर ही आगी parallel होगी तो यह हमारे पास m plus m into g sin alpha यानि m plus m into g sin alpha ऐसी कुछ-कुछ बातों को आपको ध्यान रखना है बाकी मैंने diagrams को अच्छे से drive किया है अब देखो आप just a executions number 1 देखोगे अब आप क्या करोगे इसके अंदर exercise 1 का क्यूस देखो अब आप क्या करोगे exercise 2.1 है साथ-साथ इस question को करने के तुरंत बाद आप exercise 2.1 में questions number 1 करोगे जो मेरे पास इस वक्त जो JPS की book इसमें page 17 के उपर है page 17 1 के उपर है ठीक है इस question में आपको small m की जगह तो रखना है capital M और a की जगह आपको रखना है 2a ठीक है भई इस question में आपको small m की जगह तो क्या रखना है capital M और capital M की जगह उल्टे हैं भई capital M की जगह small m और small m की जगह capital M और a की जगह अपने को क्या रखना है 2a तो बताओ answer कितना आजएगा 2 capital M और a की जगह 2a तो 4m या जएगा न देखो capital M रखोगे small m की जगह capital M और small m की जगह आप पे capital M रखोगे तो ये कितना आजएगा root के अंदर 4m A upon वापिस m पलस m into g sin alpha और ये पूरा root के थीक है दोनो उसमें भी plank है बस उसके अंदर length change होगी और उसका mass अदला बदली इंफरम हो गए कि लगबग लगबग आपके पास language किस परकार से लेने वाले क्यूशन के अंदर देखके वो आप अच्छे से समझे चुके हैं अब हम next lecture के अंदर example number 2 3 इसके अंदर और पढ़ने वाले हैं ताकि हमारे पास नेक्स्ट लेक्सा नमबर है 5 के अंदर